हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप सब भी बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, अभी दोपहर के टाइम थे तो मैं यहाँ पर अभी लिपाई करने वाली हूँ। तो पहले सामान को हटा लेते हैं। बहुत दिनों के बाद मैं आज चूना से लिपने वाली हूँ, क्योंकि हम लोग कलर से ही पूरा घर की <clears throat> लिपाई करते हैं। आज मैं सोच रही हूँ यहाँ पर किचन को बस चूना से लिपाई कर दूँ। तो पहले हम झाड़ू उड़ू लगा लेंगे, पूरा यहाँ का सामान हटा लेते हैं, फिर पूरा झाड़ू से झाड़ू लेते हैं। उसके बाद देखिए मैं चूना डाल करके लिपाई कर रही हूँ। तो इससे पहले ना इस जगह गोबर मिट्टी से लिपाई हुआ था तो थोड़ा कलर नहीं दिख रहा है। जब सूखता है तो बहुत ही अच्छा कलर आता है। तो आप लोग पूरा वीडियो में बने रहिए दोस्तों और देखिए और बताइएगा कमेंट में ज़रूर। और प्लीज़ मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह से वीडियो लेकर के आती हूँ रोज़ दिन अपना मॉर्निंग रूटीन, शाम की रूटीन, सभी रूटीन मैं शेयर करती हूँ। तो प्लीज़ आप लोग देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और रखिए, ताकि मैं वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आपके पास जाए। तो यहाँ पर देखिए मैं अभी चूना से लिपाई कर रही हूँ। तो ये हमारे पास लिपने वाला था तो उसी से मैं लिप रही हूँ। इससे पहले तो मैं हाथ से ही लिपाई की थी, आज मैं इससे लिपाई कर रही हूँ पचड़ा वाला से। तो अच्छा लग रहा था लिपने के लिए भी, और जब सूखा ना तो बहुत ही सुंदर खिल के उठा था। हम लिपे थे तो बहुत ही सुंदर चमक आ रही थी। तो मुझे लगा अब पूरा घर को ही लिपाई कर दूँगी धीरे धीरे करके। तो अभी बने रही पूरे वीडियो में, हम चूना से लिपाई कर रहे हैं। कैसा लग रहा है देखने में आप लोग भी बताइएगा कमेंट करके। तो अभी देखिए मैं यहाँ पर नहीं बन रहा था तो खड़ा होकर के लिपाई कर रही थी, और सारा दीवार अभी हम लिपाई करेंगे इस वाला को, छोटा सा है उसको। और यहाँ पर बस जहाँ पर हम चूल्हा रखते हैं वहीं पर पास बस हम लिपाई करेंगे। उसके बाद हम कभी पूरे घर की लिपाई कर देंगे धीरे धीरे करके। और ऐसे परब उरब भी आ रहा है तो फिर लिपाई तो करना पड़ेगा ही। पहले तो जहाँ जहाँ पर मिट्टी निकला हुआ है वहाँ पर छबाई करना होगा। अभी बारिश के दिन में ना बाहर के दीवार भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए हैं। अंदर में तो खैर ठीक है सब जगह, लेकिन बाहर में बारिश धो दिया है तो सभी को साफ़ करना होगा और अच्छे से मिट्टी छबाई करनी होगी। उसके बाद पूरे घर की पोचड़ा करना होगा चूना से या तो कलर से। आप लोग पूरा वीडियो में बने रहिए और ऐसे हमारे चैनल में अगर सब्सक्राइब करके रखेंगे तो हम जब भी शेयर करेंगे आप लोगों के पास ज़रूर पहुंचेगा।
तो देखिए यहाँ पर ना इससे पहले हम डर रहे थे, यहाँ ज, इस जगह एक बोर्ड डाला हुआ है तो उसी जगह हमको हाथ से लिपने में ना डर लग रहा था, इसलिए हम पोचड़ा से लिपना शुरू किए हैं और हम पूरे दीवार को लिपाई कर देते हैं। फिर दीवार को चूना से लिपाई करते हैं और नीचे गोबर मिट्टी से लिपाई कर देते हैं। तो देखिए अभी यहाँ पर पूरा हो गया है लगभग लिपने के लिए। और मुझे इस तरह से लिपना छापना ना अच्छा लगता है दोस्तों, इसलिए मैं लिपती छापती रहती हूँ। आज मैं अब मेरा भी आदत बन गई कि लिपाई छपाई करते रहो तो घर सुंदर भी लगता है और अपने आप को भी अच्छा लगता है साफ़ सुथरा रहने में भी। और घर दरवाज़ा अच्छा रहता है तो हमें भी अच्छा लगता है अच्छा से रहने के लिए। तो देखिए लिपाई पूरा होने के बाद अभी तो खैर कच्चा है तो ठीक नहीं लग रहा है, लेकिन जब सूख जाता है ना तो बहुत सुंदर लगता है, इसका कलर उभर के आता है। तो फ्रेंड्स दीवार की पूरी हो गई है लिपाई। अभी मैं यहाँ पर लिपाई करूँगी। यहाँ पर जो गिरे हुए हैं चूना वाला तो वो ठीक नहीं लग रहे हैं। और ऐसे भी किचन को मैं सुबह या शाम में कभी भी लिपाई करती ही हूँ, क्योंकि यहाँ पर दो टाइम होती है काम तो थोड़ा गिर उर भी जाता है। तो साफ़ सफाई का तो काम मतलब किचन के पास थोड़ा ध्यान तो रखना पड़ता ही है। तो अभी हम यहाँ पर भी लिपाई कर देंगे। उसके बाद बर्तन उर्तन जितने भी है गंदा सबको निकालेंगे और धोएंगे। तो यहाँ पर पहले हम लिपाई कर लेते हैं। बच्चे स्कूल से आ गए हैं, वो लोग बाहर में खेल रहे हैं, उनके साथ में रोहन भी खेल रहा है। और यहाँ पर थोड़ा सा मिट्टी निकल गया था तो वहाँ पर हम मिट्टी भी डाल दिए हैं, क्योंकि मिट्टी भी हम साथ में लेते हैं ताकि जहाँ जहाँ पर मिट्टी निकला हुआ रहता है तो हम वहाँ पर डालते जाते हैं और उसके बाद लिपाई करते जाते हैं। तो हमारा लिपाई यहाँ पर भी पूरी हो गई है। अब पूरे घर की झाड़ू लगाएंगे। पहले तो बर्तन उर्तन हम बाहर निकाल लेते हैं, उसके बाद हम पूरा झाड़ू लगा लेते हैं पूरे घर की। तो यहाँ पर अगर झाड़ू करते रहो दिन भर में तो फिर उतना ज़्यादा कचरा नहीं निकलता है, लेकिन कचरा ज़रूर ही निकलता है, जो भी निकलता है, लेकिन कचरा तो निकलता ही है, पर उतना ज़्यादा नहीं। तो यहाँ पर भी सामान वामान रखे हुए होते हैं, चना वगैरह फिर क्या क्या, तो प्याज सब रख रहे थे यहाँ पर। तो उसकी वजह से यहाँ पर भी थोड़ा छिलका उलका है तो सभी को हम झाड़ू करके निकाल लेंगे और गैस को अंदर डाल देंगे, मतलब अंदर थोड़ा सा करके रखेंगे। बाहर में दिखाई दे रहा तो ठीक नहीं लगता है, पर क्या करें, हमारा ऐसे ही जगह ही है तो फिर रखना तो पड़ता है। तो इसको हम अंदर घुसा करके रख दिए और यहाँ पर थोड़ा झाड़ू लगा देंगे। देखिए कैसे कोड़ा जाता है, गैस जगह भी रखो ना, गैस सिलेंडर रखो ना तो फिर वहाँ पर भी थोड़ा सा कोड़ा जाता है, तभी हम वहाँ पर छबाई करेंगे। ये बोरा को हटा लेंगे, अभी मैं यहाँ पर रख रही हूँ, पर बोरा हटा करके फिर हम अच्छे से वहाँ पर भी लिपाई कर देते हैं। उसके बाद देखिए सब जगह चकाचक हो गया है मेरा किचन और देखने में भी सुंदर लग रहा है। देखिए अभी कितना सुंदर लग रहा है, ये सूख गया कलर तो।
चुना। तो कलर उभर के आया है बहुत ही सुंदर और यहाँ पर मेरी किचन पूरी साफ़ सफाई लग रही है। अभी शाम के टाइम होने वाले हैं तो अभी हम जल्दी से मांज धो लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए जितने भी बर्तन गंदा था, जितने भी बच्चे खाए पिए थे, सब हम निकाल लिए हैं। अभी हम इसको धोना स्टार्ट करेंगे जल्दी जल्दी से। उसके बाद आज हम नहाएँगे क्योंकि इतना ज़्यादा झाड़ू उड़ू किए, फिर पूरा झोल झाड़े ना तो फिर मेरे शरीर में भी गिर गए हैं क्या तो थोड़ा खुजली टाइप सा लगता है, इसलिए हम मांज धो करके पूरे घर के काम सभी निपटा लेते हैं, फिर शाम के टाइम में नहा लेते हैं। तो इतने सारे बर्तन हैं, सभी को हम मांज लिए हैं, फिर अभी हम इसको खंगार देंगे और इसको पानी करने के लिए बाहर ही छोड़ देंगे और हम नहा धो लेंगे। तो अभी शाम के टाइम है, आज बारिश आया लेकिन उतना ज़्यादा नहीं है, इसलिए थोड़ा नहाने धोने में फुर्तीली लग रही है। तो यहाँ पर जितने भी बर्तन थे सब हम खंगार लिए हैं, ये डेगची सब भी अच्छे से खंगार लेंगे, फिर रख देंगे। और यहाँ पर जो भी को भी साफ़ करेंगे थोड़ा सा, क्योंकि इतना सारा बर्तन है तो बर्तन में ही थोड़ा सखड़ी जूठा ज़्यादा हो जाता है तो इसकी वजह से गंदा लगता है। तो हम यहाँ पर भी साफ़ सुथरा थोड़ा कर लेंगे, उसके बाद नहाएँगे। तो इसको पहले साइड कर देते हैं। और मैंने सोचा कि इसको सबको धो दिए तो फिर इसको क्यों छोड़ दे, तो हम सिलवट को भी निकला लिए हैं और इसको रगड़ रगड़ के अच्छा से धो रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर ना मसाला घुस जाते हैं, फिर निकलते नहीं हैं। तो अंदर में हम रखते हैं तो अंदर में जल्दी से धो नहीं पाते हैं, इसलिए हम इसको आज अच्छे से अच्छे से रगड़ रगड़ के धो देते हैं और अंदर रख देंगे। और देखिए कितना सुंदर धोने मांजने के बाद ना कोई भी सामान बहुत ही सुंदर लगता है देखने में, साफ सफाई रहता है। तो, तो हम दोनों को अच्छे से धो देते हैं, सिलवट और लोढ़ा। हम लोग देहाती में यही बोलते हैं, सिलवट और लोढ़ा। तो हम दोनों को धो लेते हैं अच्छे से साबुन सरफ से और उसके बाद हम इसको अंदर रख देंगे। यहाँ पर रोहन मिट्टी में खेल के आया था और देखिए बोल रहा है हमको पानी दो माँ, हम उसको पानी दिए, फिर हाथ वो तो धोया वो भी और गया। और उसके बाद यहाँ पर देखिए कितना ज़्यादा गंदा दिखाई दे रहा है, तो हम इसको सभी को झाड़ू से झाड़ू कर लेंगे, उसके बाद पानी मार मार के अच्छे से साफ़ कर लेंगे। और उसके बाद हम अभी कपड़े भी धोएंगे, क्योंकि बहुत दिनों से कपड़े भी नहीं धुलाया है, तो ढेर सारे कपड़े भी हो गए हैं। तो अभी हम इसको फटाफट धो लेंगे, उसके बाद ही नहाएंगे। अभी शाम के टाइम भी हो रहे हैं तो फिर थोड़ा, लेकिन हम नहा करके ही रहेंगे, क्योंकि आज ना बहुत ही नहाने का मन कर रहा है। जैसे खुजली उजली होता है शरीर में, गर्दा उर्दा गिर जाता है, तो फिर नहाने का मन ही करता है। तो यहाँ पर देखिए मैं नहा धो ली हूँ और सारे कपड़े भी धो ली थी। <clears throat> उसके बाद में आ गई हूँ, अभी लगभग शाम ही हो, हो रहे हैं। तो यहाँ पर रोहन भी आ गया। देखिए ये ना जब भी हम कोई भी काम करते पीछे पीछे होते ही रहता है। तो देखिए हम अभी सभी कपड़े डाल देंगे और उसको हम चिल्ला रहे थे कि रोहन तुम चप्पल पहन लो, लेकिन वो नहीं पहन रहा था। तो जोड़ दिए थे, फिर उसको बाद में हम पहना देते हैं। तो यहाँ पर देखिए मेरे सारे कपड़े डल गए, फिर आ गए हैं। देखिए रात के टाइम है ये। तो उसके बाद में कपड़ा उपड़ा डाली, उसके बाद मैं अपना बाल उल सुखा रही थी तो फिर कुछ वीडियो शूट नहीं की। उसके बाद शाम को ही मिल रहा है आप लोगों से। तो यहाँ पर मैं चढ़ा रही हूँ प्याज आलू की भुजिया। तो खाना बन गई थी, बस भुजिया बनानी बाकी रह गई थी। अभी मेरी दीदी आई हुई थी तो उसी से मैं बात कर रही थी और हंस रही थी। तो यहाँ पर मैं आलू और भुजिया की सब्ज़ी बना रही हूँ। तो ज़्यादा प्याज काटे हुए हैं और हल्का सा आलू तो चढ़ा दिए हैं उसको भूनने के लिए। और यहाँ पर हम काटे हुए थे सब्ज़ियाँ तो उसका छिलका वगैरह था, सभी को हम उठा करके फिर रख देंगे, सुबह में फेंक देंगे। अभी लगभग रात ही हो गया है, लगभग अभी साढ़े सात बज रहे हैं और इस टाइम थोड़ा रात ही हो जाता है, मतलब कुछ दिखाई नहीं देता है, अंधेरा ही हो जाता है हमारे यहाँ। तो देखिए हमारा भुजिया बन के तैयार है। अभी हम बच्चों के लिए खाना निकालेंगे क्योंकि बच्चे सो जाते हैं जल्दी, खा नहीं पाते, इसलिए हम सबसे पहले बच्चों को ही देंगे खाना। उसके बाद हमारा होटल वोटल अंदर होगा तो फिर हम सभी को खाएंगे। तो हमारा भुजिया बन के तैयार है, हम खाना निकाल देते हैं बच्चों के लिए। और ये देखिए हम खाना निकाल दिए हैं रोहिणी के लिए। पहले तो हम रोहिणी को ही देते हैं क्योंकि वो सो जाती है।